සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි. සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි.
We the people एक समण संघ पिछले आठ महीनों से लगातार काम कर रहा है, बड़ी तीव्र गति से बढ़ रहा है, इतनी स्पीड से बढ़ रहा है। तो ये संघ क्या है, इसकी जरूरत क्यों पड़ी, ये इस संकल्पना का उद्देश्य क्या है, ये सब जब हम अपने फील्ड में जाते हैं और बताते हैं लोगों को या मीटिंग में, तो उनके बहुत सारे प्रश्न उठते हैं कि क्या ये नया संगठन है, क्या खास उद्देश्य है इसका, क्या ये पार्टी है, क्या करेगी, कौन नेता है इसके। और जब हम इसका जवाब देते हैं तो उनकी शंकाएं दूर करने की कोशिश करते हैं तो दूर नहीं होती। ये दूर जब होगी जब व्यक्ति इस संघ में आएगा, समय देगा, अपनी मीटिंग में शामिल होगा, सुनेगा और समझने की कोशिश करेगा। तो संघ की संकल्पना नई नहीं है, बल्कि बहुत पुरानी पहले की संकल्पना है। वी द पीपल जो हम सब भूल चुके थे जिस संकल्पना को, उसे याद कराया जा रहा है। इसे याद कराने का आप कोई पूछे कि कारण क्या है, सीधा सा कारण है, अगर हम जानना चाहें कोई भी व्यक्ति तो वो अपने आप से सवाल पूछे कि आज चौहत्तर साल होने के बाद भी सभी तरह के संगठन, चाहे धार्मिक हो, चाहे राजनीतिक हो, चाहे कर्मचारी हो, चाहे सामाजिक हो, सब होने के बावजूद भी हमारे संवैधानिक अधिकार हमें मिल रहे हैं क्या? आज देश की शासन व्यवस्था संविधान की परिकल्पना थी उसके अनुसार चल पा रही है क्या? क्या या और बिगड़ती जा रही है? या संविधान को ठीक से लागू किया है, आधा अधूरी व्यवस्था लागू की है, या जो लागू हुई वो भी समाप्त होने के कगार पर है? ये सब जो हो रहा है देश में सभी तरह के मिलाकर उनतीस लाख संगठन है और जिसमें से चार लाख सक्रिय संगठन है, फिर भी ऐसी हालत क्यों? तो इसलिए इस संघ की जरूरत पड़ी। और ये आप देखा जाए तो सरेआम संविधान जलाया जा रहा है, संविधान की मंशा के विपरीत हर क्षेत्र में प्राइवेटाइजेशन को बढ़ावा दिया जा रहा है, पीएसयू प्राइवेट हाथों में दी जा रही है, शिक्षा स्वास्थ्य सेवाएं प्राइवेट और महंगी हो, होती जा रही है, रोजगार खत्म हो रहे हैं और आम जनता के लिए जीने के अधिकारों का हनन होता दिखाई दे रहा है। हत्या बलात्कार की घटनाएं दिनों दिन बढ़ती जा रही है, लेकिन सभी नेता व संगठन मूक दर्शक बने हुए हैं या अलग-अलग आवाज उठाते हैं। सभी नेता व संगठन जनता के प्रति अपने कर्तव्य का पालन नहीं कर रहे हैं। इस पर विचार करने पर मंथन करने पर ये एहसास हुआ कि ये सभी पार्टियां या संगठन है, इनको इकट्ठा करने के लिए आह्वान किया जाए ताकि हम भारत के लोग we the people के अधिकारों को बचाया जा सके। इसका प्रयास किया गया, मुख्य संगठनों के पदाधिकारियों को भी बुलाकर मीटिंग भी की गई, लेकिन वो सब इकट्ठे जरूर हुए, लेकिन अपने व्यक्तिवाद व स्वार्थ के कारण बहुत सारे अन्य व्यक्तिगत आकांक्षाएं भी हो सकती है, उनके चलते वो कोई इकट्ठा होने के लिए तैयार नहीं हुए। इससे फिर ऐसा लगा कि अब हमें ये सोचना पड़ेगा कि इसका पार्टी या संगठन है वो we the people के हितों का उनको कम ख्याल है और अपने व्यक्तिगत लोभ, वर्चस्व, चौधराहट, पद प्रतिष्ठा उनकी सर्वोपरि है। तो इसलिए we the people को, हम भारत के लोगों को ये समझ आया कि हमें आपस में जुड़कर व जोड़कर मिलकर अपने अधिकारों को बचाना पड़ेगा। इसलिए पुरानी परंपरा जो है संघ की याद आई। संघ फिर सोचा गया कि we the people है जो भारत के लोग हैं, हमें संघ को याद दिलाना होगा सभी को, और संघ बनाकर ऐसी ताकत बना पाए ताकि हम अपने अधिकारों को बचा सके। संघ की महत्ता का प्रचार शुरू किया गया। ठीक है, कोविड के चलते फिजिकल मीटिंग स्टार्टिंग में नहीं हो पाई, जिसे वर्चुअल जूम पर मीटिंग लगानी शुरू की गई और ये इतनी सफल हुई कि ये फिजिकल मीटिंग से भी ज्यादा हमारे संघ के लिए कारगर सिद्ध होती जा रही है। संघ के समझने वाले लोगों की इसमें सक्रिय भागीदारी, भागीदार बनने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है। अब फिजिकल मीटिंग भी शुरू हो चुकी है। रोजाना काफी काफी मीटिंग अलग-अलग क्षेत्रों में फिजिकल मीटिंग भी होती है, ताकि जो लोग जिनको नेट से या और प्रॉब्लम है उस तरह की, उसके कारण वो इसमें जुड़ नहीं पाते हैं। दिनों दिन संघ में समझने वालों की और इसे ज्वाइन करने वालों की संख्या बढ़ती जा रही है। जूम मीटिंग में रोजाना we the people के उद्देश्य को बताया जाता है और एक्टिव सदस्यों की संख्या भी इससे और बढ़ती जा रही है जो इस कंसेप्ट को समझने वाले हैं। समय के साथ साथ संघ के एक्टिव सदस्य हैं जिन्हें स्पोक्स बोला जाता है, उनकी मीटिंग करके संघ के नियमों पर बहस की जाती है और इनको लागू किया जाता है। ऐसे ही संघ में सभी जैसे नियम बने हैं, संघ में सभी समान है, कोई छोटा बड़ा नहीं कोई प्रधान नहीं है। संघ मंच, माइक, पद प्रतिष्ठा के महत्व को महत्व नहीं देता। सभी के समान अधिकार है। संघ में पैसा इकट्ठा नहीं किया जाता, ना ही इसकी ज़रूरत है, ना ही ज़रूरत होगी। संघ में सभी को अपना अपना काम करना है, किसी पर बोझ नहीं बनना, अपना खर्चा स्वयं वहन करना है। जो जो सदस्य जूम मीटिंग का जैसे खर्चा है वो सभी एक्टिव सदस्य मिलकर अपना वहन करेंगे और कर रहे हैं। अन्य किसी तरह का कोई भी खर्चा इसकी मीटिंग में हो या किसी और पर्पज के लिए, वो सब सदस्य बराबर का अपना अपना हिस्सा देकर इसका खर्चा वहन होगा। खाना पीना मीटिंग में है वो सब अपना सदस्य, हर सदस्य अपना लेकर आएँगे मीटिंग में, और अगर नहीं लेके आए तो जो भी व्यवस्था है वो सब में अपना हिस्सा उसमें देंगे जो खर्चा होगा। संघ के इन सभी नियमों के चलते पार्टियों या संगठनों में इतनी खलबली मची हुई है। इसका एक ये अभी संघ के सदस्य किसी भी संगठन या पार्टी को पैसा नहीं देगा, तो इससे संघ और पार्टियों की संगठनों में इतनी खलबली मची है, वो बार बार इसका विरोध करते हैं। ऐसी बातों से संगठन के नेता बहुत ही नाराज़गी ज़ाहिर करते हैं। आप समझे कि, कि इनको पैसा क्यों नहीं दिया जाना चाहिए, इस बात का हमें पता होना चाहिए कि जब संगठन और पार्टियाँ बननी शुरू हुई, ठीक है, अच्छा काम किया, उन्होंने पैसे भी लिए होंगे, यूज़ किए प्रॉपर, उसका मिसयूज भी नहीं हुआ होगा, और समाज को, we the people को जगाने के लिए उन्होंने काम भी किया, अपने अधिकारों के प्रति जागरूक किया, हमारे इतिहास और महापुरुषों के बारे में प्रचार प्रसार सब हुआ। इन सब कामों के लिए संगठनों में अगर पैसे का प्रयोग किया होगा, ठीक है, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता संगठन और पार्टियों के कार्यों में लगभग स्थिरता आ गई और पैसे इकट्ठा करने का जो कार्य चल रहा था, प्रधान सेक्रेटरी आदि जो बन गए या बनाए जाते थे, उनका ध्यान कार्य से ज्यादा पैसों पर होने लगा। जब पैसे की बात आई तो संगठनों के सदस्यों में फूट पड़ने लगी, वह इसका विघटन शुरू हो गया। पैसे के अलावा अन्य जो लालच है, स्वार्थ, पद प्रतिष्ठा, व्यक्तिवाद उनके ऊपर हावी होने लगा और सभी संगठनों में बिखराव शुरू होने लगे। सभी संगठनों में ऐसे बंटवारा शुरू हो गया जैसे एक से दो, दो से चार, दो से चार से आठ, ऐसे होते थे उनतीस लाख संगठन बन गए। जो बार बार कहते हैं कि हम बाबा साहब का मिशन है वो अधूरा है, उसको पूरा करेंगे, इतनी जातियाँ हैं उनको एक साथ लाएँगे, लेकिन खुद अपने आप को उनतीस लाख संगठनों में बांट लिया है।
टुकड़े कर दिए और चार लाख संगठन सक्रिय हैं इनमें बताया जाता है। इन संगठनों के प्रधान अपने पद व प्रतिष्ठा में इतने खोए हैं कि इन्हें वी द पीपल के अधिकारों की परवाह ही नहीं है, बल्कि इन्हें इस बात की चिंता है कि जब पैसा इकट्ठा होगा या उन, तो उनका उनका उसमें क्या स्थान होगा, या जब वो इकट्ठे होंगे तो उनके पद का या उनका खुद का उस इकट्ठे होने में क्या स्थान होगा। इसके चलते डब्ल्यूटीपी के अधिकार लगातार छीने जा रहे हैं। अतः अब अतः अब कोई और विकल्प नहीं है सिवाय इसके कि हम लोगों को खुद अपने अधिकारों की सुरक्षा के लिए आगे आना पड़ेगा और इकट्ठा होकर लड़ना पड़ेगा। इकट्ठा होने के लिए सबसे पहले एक दूसरे को जानना होगा, आपसी जानकारी बढ़ेगी। इकट्ठा होने के लिए, नजदीकियां बढ़ाने के लिए उन बाधाओं को दूर करना होगा जो समाज में बिखराव पैदा करती है, जो हमें भाईचारे से दूर करने के लिए जो इस तरह की जो बातें हैं, बाधाएं, उन्हें दूर करना है। इन बाधाओं को दूर करने के लिए वी द पीपल को अपनी सोच बदलनी होगी, अपने आचरण में सुधार करना होगा, नियमों में बंधना होगा। ये नियम जो संघ में रहने के नियम है, यानी जैसे पंचशील के नियम है, धम्म के जो भी नियम है, हमें पंचशील और अष्टांगिक मार्ग को अपनाना होगा, धम्म को जानना होगा, मानना होगा। ये पूर्णतः विज्ञान है, प्रकृति है। इस तरह हम संघ में आकर अपने अधिकारों को बचा सकते हैं, सुख प्राप्त कर सकते हैं, अपने बच्चों की आने वाले भविष्य, जिंदगी, अपनी जनरेशन है, उनकी, उनके अधिकारों को उन कर सकते हैं। संघ के नियम यानी पंचशील के नियम अलग से हम अलग से भी बताए जाते हैं। यहाँ पे दो दिन जो धम्म के एक और फर्स्ट पंद्रह तारीख है वो फिक्स है, उनमें भी इन नियमों का जिक्र होता है। और वैसे भी ये नियम है सारे पंचशील के पालन करने के लिए। तो संघ के नियम, पंचशील के नियम अलग से सब मीटिंग में भी बताए जाते हैं। संघ में आने के लिए ज्यादा से ज्यादा अपने भाइयों को बताएं, मीटिंग में लेकर आएं, संघ में लाएं, ताकि ज्यादा से ज्यादा जल्दी से जल्दी सभी भाइयों तक संघ का उद्देश्य पहुंचे, ताकि सब जुड़े। जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जिद है जुड़ने की, जब जुड़ेंगे, जब जब जीतेंगे, जितना जुड़ेंगे उतना जुड़ेंगे, जीतेंगे, जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीतेंगे, जो जुड़ेंगे वही जीतेंगे, जुड़ के रहेंगे, जीत के रहेंगे, संघ में रहेंगे। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.